नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में suzlon को डिस्कस करेंगे। suzlon को लेकर के इंडिविजुअल कुछ न्यूज़ तो नहीं है, न्यूज़ नहीं है मतलब ऐसा न्यूज़ नहीं है जो इसके प्राइस को इम्पेक्ट कर सके। और वैसे तो बहुत सारे खबरें आपको दिखेंगी, लेकिन इस समय कुछ भी न्यूज़ नहीं है। लास्ट न्यूज़ जो बड़ा खबर था वो था थर्टी थाउजेंड करोड़ के इन्वेस्टमेंट के बारे में, जो तमिलनाडु से लगभग वन मंथ और वन पॉइंट फाइव मंथ बिफोर की ये न्यूज़ थी जो ऑलरेडी हमने डिस्कस करा हुआ था। ये एक बड़ा खबर था कर्नाटका से। यहाँ देखेंगे कर्नाटका से थर्टी थाउजेंड करोड़ के इन्वेस्टमेंट वाली जो लास्ट खबर रही थी वो बड़ी खबर रही थी। इसके अलावे देखेंगे तो सभी कॉमन न्यूज ही आपको इस स्टॉक में दिख रहा है। और जो ये न्यूज है ये इन्वेस्टर मीट को लेकर के फाइव अप्रैल की, ये एक रेगुलर अपडेट्स हैं जो कंपनी देती रहती हैं, लेकिन जो कोई इम्पैक्टफुल नहीं होता है। इस समय देखिए 286 यानी 2 करोड़ 86 लाख के आसपास का वॉल्यूम है और ये देखेंगे तो हिस्टोरिकल वॉल्यूम ही है, लेकिन जो डिमांड है पावर का वो काफी सर्ज होने वाला है और विंड सेक्टर का ये चूंकि लीडर है इसीलिए इस समय इस स्टॉक को लेकर के काफी न्यूज ट्रेंड होते दिख रही है। एक बार इस समय इसके चार्ट को देखें, ये ट्रेंड क्या दिख रहा है, यहां देखेंगे ये ट्रेंड क्या था, लोअर लो लोअर हाई, तोड़ा रिट्रेस करा कंटिन्यू करा। अगेन देखेंगे लोअर लो लोअर हाई, तोड़ा रिट्रेस करा। अब ये एक रैली के लिए दिख रही है। ट्रेंड तो वीक बिल्कुल नहीं है, तब तक वीक नहीं है जब तक कि 35 के लेवल को ब्रेकआउट नहीं करे। ऑलरेडी ब्रेकआउट और रिटेस्ट हो चुका है, तो इस स्टॉक में 52 और 70 और 100 ये तीन लेवल्स एक्सपेक्ट किया जा सकता है। क्यों मैं ये तीन लेवल कह रहा हूं, इसको एक बार वीकली टाइम फ्रेम पे ले, मैं मंथली पे कर देता हूं। पहला टारगेट अराउंड 54 और जब ये 54 को ब्रेकआउट करता है फिर अपने को रियल ट्रेंड जो डबल तक का टारगेट। पहला हमने क्या कहा, पहला टारगेट नियर अराउंड 54, दूसरा टारगेट ये देखेंगे लगभग 70 और तीसरा 100 प्लस तक के लेवल्स भी दिख सकता है। वीकनेस बिलो 35 के ही, 35 के नीचे ही वीकनेस रहेंगे। अब मैं एक बार डेली टाइम फ्रेम पे करूं, डेली टाइम फ्रेम के आरएसआई 54 हैं तो हायर प्रोबेबिलिटी है कि ये स्लो एंड स्टेडी 70 75 तक के आरएसआई दिख।